आज के इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे the transfer of Property Act 1882 के बारे में। देखिए, ये जो एक्ट है ट्रांसफर ऑफ Property Act या टीपीए, ये गवर्न करता है प्रॉपर्टी के ट्रांसफर को, यानी प्रॉपर्टी किस तरीके से एक पर्सन से दूसरे पर्सन के पास ट्रांसफर होगी, उसके मेथड और प्रोसीजर को ये एक्ट जो है गवर्न करता है। तो देखिए, द ट्रांसफर यानी ट्रांसफर मतलब हैंड ओवर करना, ऑफ प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी के अंदर कोई सी भी प्रॉपर्टी आ जाएगी, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो। यहां प्रॉपर्टी से पहले ऐसा कुछ नहीं लिखा है कि ये ट्रांसफर ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी है या ट्रांसफर ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी है। वहीं अगर आप देखेंगे सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930, तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट में गुड्स लिखा हुआ है। गुड्स का मतलब चैटल, गुड्स का मतलब मूवेबल प्रॉपर्टी। वहां पे साफ तौर पे बताया गया है कि वो मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर डील करता है, लेकिन यहां प्रॉपर्टी से पहले कुछ नहीं लिखा कि मूवेबल के ऊपर अप्लाई होगा या इमूवेबल के ऊपर अप्लाई होगा। तो इसका मतलब है कि ये transfer of Property Act movable और इमूवेबल प्रॉपर्टीज दोनों के ऊपर अप्लाई होता है, लेकिन इसका जो मेजर पार्ट है वो इमूवेबल प्रॉपर्टीज के ऊपर ही अप्लाई होता है। आइए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब ये जो ट्रांसफर ऑफ Property Act है ये इनैक्ट हुआ था 17 फरवरी 1882 को, यानी ये लॉ बन गया था 17 फरवरी 1882 को, और ये लागू हुआ है फर्स्ट ऑफ जुलाई 1882 को। उसके साथ साथ अभी भी ये पूरे तरीके से पंजाब के ऊपर अप्लाई नहीं होता है। आइए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इस एक्ट के अंदर टोटल 8 चैप्टर्स हैं और 137 सेक्शंस हैं। अब हम लोग इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं और एक-एक चैप्टर को देखते हैं। देखिए, अब इसका जो पहला चैप्टर है, इसका चैप्टर 1 जो है वो डील करता है प्रिलिमिनरी के ऊपर। इसमें टोटल 1 से लेके 4 सेक्शंस हैं। प्रिलिमिनरी मतलब जिसके अंदर बताया गया है कि इस एक्ट को क्या कहा जाएगा, इसके अंदर सेविंग क्लॉज है, इसके एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है, ये इसका प्रिलिमिनरी चैप्टर है। उसके बाद आता है चैप्टर 2। चैप्टर 2 जो है ये कह रहा है transfers of property, transfers of property by act of parties. याद रखिएगा इस एक्सप्रेशन को, बाय एक्ट ऑफ पार्टीज, इसको अभी हम लोग आगे चल के कवर करेंगे। तो चैप्टर 2 डील करता है transfers of property by act of parties. अब ध्यान रखिएगा, ये चैप्टर शुरू होता है सेक्शन 5 से और सेक्शन 53 ए तक ये डिस्कस है, लेकिन इसके अंदर सेक्शन 5 से लेके जो सेक्शन 37 तक सेक्शंस हैं ये अप्लाई होते हैं मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी दोनों के ऊपर। 5 से 37 मूवेबल और इमूवेबल दोनों के ऊपर अप्लाई होते हैं। इस चैप्टर के अंदर है क्या? इस चैप्टर के अंदर बेसिक डिटेल्स है, फंडामेंटल रूल्स है प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने के। तो 5 से 37 मूवेबल और इमूवेबल दोनों के ऊपर अप्लाई होता है। उसके अलावा जो 38 से 53 ए तक सेक्शंस हैं ये सिर्फ और सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टीज के ऊपर ही अप्लाई होते हैं। इसके साथ साथ एक चीज और हम लोगों के ध्यान में रखने वाली है इस चैप्टर के अंदर, TPA के सेक्शन 2D के अंदर बताया गया है कि ये जो चैप्टर 2 हम लोग कवर कर रहे हैं TPA के, ये मुस्लिम लॉ के कोई भी इनकंसिस्टेंट रूल को अफेक्ट नहीं करेगा। यानी अगर इस चैप्टर 2 के रूल्स और मुस्लिम लॉ के कोई रूल्स टकराते हैं तो मुस्लिम लॉ वहां पे प्रिवेल करेगा, अगर नहीं टकराएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। चैप्टर आता है चैप्टर 3। चैप्टर 3 TPA का ये क्या डील करता है? ये डील करता है सेल्स ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। अब हमें कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है, ये खुद ही कह रहा है सेल्स ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, यानी ये चैप्टर 3 का टाइटल ही है सेल्स ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो यानी इसके अंदर सेल्स, बेचना, किस चीज को बेचना? इमूवेबल प्रॉपर्टी को बेचना। तो ये चैप्टर डील करता है सेल्स ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर। मूवेबल प्रॉपर्टी पे ये अप्लाई नहीं होता है। फिर मूवेबल प्रॉपर्टी की सेल कहां से गवर्न होती है? सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 से गवर्न होती है मूवेबल प्रॉपर्टी की सेल। ठीक है, ये शुरू होता है सेक्शन 54 से और सेक्शन 57 के बीच में डिस्कस है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब इसके बाद आता है चैप्टर 4। अब देखिए चैप्टर 4 क्या कह रहा है, मॉर्गेजेस ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। अब ये मॉर्गेज भी किस पे अप्लाई हो रहा है? इमूवेबल प्रॉपर्टी पे, यानी ये भी मूवेबल प्रॉपर्टी पे अप्लाई नहीं होता है। तो यानी जो चैप्टर 4 है ये भी सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टी पे अप्लाई हो रहा है। मॉर्गेज होता क्या है? मॉर्गेज के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि अपनी कोई प्रॉपर्टी किसी को दे के, सामने वाले को दे के उससे कुछ पैसा उधार लेते हैं। ठीक है, तो अब ये मॉर्गेज जो है TPA के अंदर ये सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टी पे अप्लाई हो रहा है। तो यानी जैसे हम अपना किसी को लैंड देके उससे कुछ पैसा उधार ले, लेकिन अगर यही मूवेबल प्रॉपर्टी को लेके होगा तो उसको हम लोग कहते हैं प्लेज। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है वो प्लेज के ऊपर डील करता है। ये कहां से कहां तक है? सेक्शन 58 से लेके सेक्शन 104 तक ये मॉर्गेजेस डिस्कस है। इसके बाद देखिए चैप्टर 5 आता है। चैप्टर 5 क्या कह रहा है? Leases of immovable property. Again they have used the word immovable property. Leases of immovable property. Lease क्या होता है? किराएदारी, रेंट पे जो हम लोग देते हैं अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी, उसी को लीज कहते हैं। तो अब ये लीजेस ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, ये भी इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर अप्लाई होता है। याद होगा हमने शुरुआत में कहा था कि TPA का जो मेजर पार्ट है वो इमूवेबल प्रॉपर्टीज के ऊपर ही अप्लाई होता है। तो leases of immovable property, movable property की, क्या मूवेबल प्रॉपर्टी को रेंट पे दिया जाता है? लोग अपनी चीजें मूवेबल प्रॉपर्टी को रेंट पे दे सकते हैं। तो उसके लिए जैसे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, सेल ऑफ गुड्स एक्ट है, वो उसको गवर्न करते हैं। ये डिस्कस है सेक्शन 105 से लेके 117 के बीच में। ठीक, अब इसके बाद आया चैप्टर 6। चैप्टर 6 जो है ये डील करता है एक्सचेंजेस। एक्सचेंजेस का मतलब जहां पे एक प्रॉपर्टी को दूसरी प्रॉपर्टी से एक्सचेंज कर लिया। One property is exchange from another property, एक प्रॉपर्टी को दूसरे से एक्सचेंज करने को एक्सचेंज कहते हैं। अब देखिए यहां पे कुछ नहीं लिखा कि एक्सचेंजेस ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी या एक्सचेंजेस ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो इसका मतलब क्या हुआ? It applies to both types of properties, whether movable और इमूवेबल। ये डिस्कस है सेक्शन 118 से 121 के बीच में। आइए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है chapter 7, gifts. Again they have not used the word whether this is a gift of movable property or immovable property. Then it means it applies to both type of properties, whether property is movable or it is immovable. तो दोनों के ही केस में ये जो गिफ्ट के इसके अंदर लॉज दिए गए हैं वो दोनों टाइप की प्रॉपर्टीज के ऊपर अप्लाई होंगे। ये डिस्कस है सेक्शन 122 से 129 के बीच में। लेकिन इसके अंदर एक एक्सेप्शन है। सेक्शन 129 जो है TPA का, वो ये कहता है कि इसमें जो गिफ्ट के लॉ दिए गए हैं इस चैप्टर के अंदर, ये मुस्लिम लॉ के ऊपर लागू नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मुस्लिम लॉ के अंदर, मुस्लिम लॉ के अंदर एक गिफ्ट का लॉ अलग से दिया गया है, उसको हम लोग कहते हैं मुस्लिम लॉ के अंदर हिबा। तो मु-, तो उसको ये अफेक्ट नहीं करेगा, उसके ऊपर ये लागू नहीं होगा, उसके ऊपर मुस्लिम लॉ लागू होगा। बाकी सारे मामलों में मुस्लिम्स के ऊपर अप्लाई होगा, सेल, मॉर्गेज, लीज सब अप्लाई होगा, सिर्फ गिफ्ट के केस में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है chapter 8, transfers of actionable claims. Actionable claims के ऊपर ये चैप्टर डील करता है उसके ट्रांसफर को लेके। ये डिस्कस है सेक्शन 130 से 137 के बीच में। इसके बाद एक शेड्यूल आता है इसी TPA के अंदर। इस शेड्यूल के अंदर बताया गया है बहुत सारे पहले के रेगुलेशंस थे जो TPA के आने से पहले मौजूद थे, उनको TPA ने खत्म किया है, तो उसके बारे में इसके इस शेड्यूल के अंदर डिटेल दी गई है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद आता है various modes of transfer of property. देखिए, एक प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने के कई सारे मोड्स होते हैं, यानी एक पर्सन से दूसरे पर्सन के पास प्रॉपर्टी का ट्रांसफर होने के कई सारे मोड्स होते हैं। इनको हम लोग ब्रॉडली दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, transfer of property by act of parties, transfer of property by operation of law. देखिए, प्रॉपर्टी को ट्रांसफर होने के दो मेजर मोड हैं, बाय एक्ट ऑफ पार्टीज और दूसरा है by operation of law, by operation of law. अब देखिए इसके अंदर फर्क क्या होता है। Transfer by act of parties, जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, प्रॉपर्टी का ट्रांसफर होना पार्टीज के एक्ट से, यानी वो ट्रांसफर जो दो लिविंग पर्सन्स के बीच में हो, जो दो लिविंग पर्सन्स के बीच में हो, ये दोनों लिविंग पर्सन्स जो है ट्रांसफर के टाइम पे मौजूद होना चाहिए। अब ये लिविंग पर्सन्स के अंदर ज्यूरिस्टिक पर्सन्स भी आ सकते हैं, लेकिन at the time of the transfer both the parties must be in existence, दोनों पार्टी का मौजूद में होना चाहिए, ट्रांसफरर, ट्रांसफरी, सेलर, बायर, ठीक है। उसके अलावा मॉर्गेजर, मॉर्गेजी। अगर दोनों में से एक पार्टी मौजूद नहीं है, फॉर एग्जांपल ट्रांसफरर मौजूद नहीं है, तो उस जगह पे हम लोग ये नहीं कहेंगे कि it is a transfer by act of parties.
जैसे फॉर एग्जांपल, एक इंसान के मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी उसके वारिसों में बंटती है, उसके जो लीगल एयर्स होते हैं वो उसकी प्रॉपर्टी को इनहेरिट करते हैं। तो अब यहाँ पे आप देखिए कि जिस इंसान की डेथ हुई है at the time of the transfer, क्या ट्रांसफरर लिविंग है? नहीं। प्रॉपर्टी फिर कैसे ट्रांसफर हुई है? प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई है by operation of law. Just because there is a law, तो by the operation of the law property is transferred automatically. समझ में आया आप लोगों को? उसी तरीके से एक पर्सन है, suppose that there is a testator, he writes his will. When he writes his will, as you know, the will comes into effect after the death of the testator. When the testator dies, the will comes into effect. अब मान लीजिए कि टेस्टेटर की डेथ हुई, जिसने अपनी वसीयत लिखी है, उसके मरने के बाद प्रॉपर्टी जिनको उसने दिया है उनमें बटी। तो क्या at the time of the transfer of the property the transferor was alive? No, he was not alive. अब since he was not alive, how can we say that it is a transfer by act of parties when there were no parties were there? When the transferor was not there at the time of the transfer of property, then how come this property is transferred? It is transferred by the operation of law. तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा दोनों के बीच का फर्क। अब एक चीज आपको अपने ध्यान में यहाँ पे रखनी है, दिमाग में बसा लीजिएगा कि TPA जो है, ट्रांसफर ऑफ Property Act जो है, it applies only on transfer by act of parties and not by operation of law. तो TPA only applies transfer by act of parties. आइए देखते हैं एक्ट ऑफ पार्टीज के अंदर कौन-कौन से ट्रांसफर आते हैं। तो transfer by act of parties, act of parties के अंदर देखिए जैसे सेल आ जाएगा। अभी याद करिए कि हम लोगों ने जब पूरा ट्रांसफर ऑफ Property Act के एक एक चैप्टर को देखा तो आप देखिए उसके अंदर क्या आया था, सेल, लीज, मॉर्गेज, एक्सचेंज। क्या कहीं पे लॉ ऑफ इनहेरिटेंस आया था? क्या कहीं पे वसीयत की बात आई थी? नहीं। तो मतलब ट्रांसफर ऑफ Property Act जो है वो अप्लाई होता है किस पे? Transfer by act of parties. तो देखिए बाय एक्ट ऑफ पार्टीज में जैसे सेल, सेल के केस में कौन होता है? Seller, purchaser. By act of parties दो पार्टीज हैं। लीज के केस में कौन कौन होता है? Lessor, lessee, mortgagor, mortgagee. Exchange के अंदर भी दो पार्टीज होती है, एक पार्टी दूसरे से एक्सचेंज करती है। Gift, donor donee, actionable claim के अंदर ट्रांसफर, ट्रांसफरी। समझ में आ गया? बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ ये TPA पे अप्लाई नहीं होता है। बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ में किस तरीके के ट्रांसफर आ जाएँगे? देखिए TPA जो है बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ के ऊपर अप्लाई नहीं होता है, लेकिन फिर भी इसका एक एक्सेप्शन है सेक्शन 57 और chapter 4। By operation of law में देखिए किस किस तरीके के ट्रांसफर आ जाएँगे। जैसे Transfer by orders of court, कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई है कोर्ट के ऑर्डर से, अगर कोई कोर्ट ऑर्डर करता है, कोर्ट ट्रांसफर थोड़ी नहीं होगा, कोर्ट तो एक थर्ड पर, थर्ड पार्टी है, यानी एक third person as an umpire जो जज करता है दो लोगों की राइट, उसका कोई इंटरेस्ट थोड़ी नहीं है अगर उसके ऑर्डर से कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है, वो तो हक दिला रहा है, ठीक है। तो अगर कोर्ट के ऑर्डर से कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर होती है तो इसको हम लोग कहेंगे transfer by operation of law. उसी तरीके से transfer in case of insolvency, अगर इंसॉल्वेंसी के केस में प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है, अगर कोई इंसान इंसॉल्वेंट हो जाता है तो उसकी प्रॉपर्टी किसके पास वेस्ट करती है? ऑफिशियल रिसीवर के पास, ठीक है। फोरफीचर के केस में और उसी के साथ साथ sale in execution of court's decree, court की कोई डिक्री आई उसके एग्जीक्यूशन में अगर किसी प्रॉपर्टी को बेचा जाता है तो इसको भी हम लोग कहेंगे transfer by operation of law, क्योंकि कोर्ट ट्रांसफरर नहीं है। उसके अलावा इनहेरिटेंस के केस में किसी इंसान के मर जाने के बाद उसके जो वारिस हैं, लीगल एयर्स हैं जो प्रॉपर्टी को इनहेरिट करते हैं, विल के केस में। आइए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब आता है TPA का Preamble. Preamble काफी इसका इंपॉर्टेंट है। देखिए ये क्या कह रहा है, whereas it is expedient, whereas it is expedient को अगर हम लोग सिंपली समझें तो कह रहा है कि जहां पे it is necessary, जहां पे जरूरत थी या नेसेसिटी बनी किस चीज की, to define and amend, define करने की और अमेंड करने की certain parts of the law, कुछ certain parts of the law relating to the transfer of property by act of parties. तो क्या कह रहा है, जहां पे इस चीज की जरूरत लगी, where it is expedient, where we found that it is necessary, where we found that it is necessary, तो what we have done is that we have defined and amend, हमने डिफाइन किया है और अमेंड किया है किस चीज को, certain parts of the law, law के कुछ सर्टेन पार्ट्स को जो रिलेटेड है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी से। अब ये कह रहा है हमने सर्टेन पार्ट्स ऑफ लॉ को डिफाइन किया है, यानी कुछ डेफिनेट मीनिंग दिया है और उसको अमेंड किया है। तो इससे हमें क्या पता चला कि TPA जो है ये एग्जॉस्टिव नहीं है। क्यों? क्योंकि ये कह रहा है कि सर्टेन पार्ट्स ऑफ लॉ को हम लोगों ने डिफाइन और अमेंड किया है, ना कि सारे लॉ को, सारे लॉ को ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी से रिलेटेड, यानी जितनी भी ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी से रिलेटेड लॉ है ये उनको सबको डिफाइन या अमेंड नहीं कर रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल अब ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी जो है ये बाई एक्ट ऑफ पार्टीज के ऊपर अप्लाई हो रहा है, तो ऑपरेशन ऑफ लॉ के ऊपर लागू ही नहीं हो रहा हो रहा। उसके साथ साथ सेल ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी पे भी ये लागू नहीं हो रहा, वो तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट से गवर्न हो रहा है। इसलिए ये कह रहा है कि define and amend certain parts of the law relating to transfer of property, और वो भी बाई एक्ट ऑफ पार्टीज।
अब एक चीज और हम लोग देख लेते हैं कि ये जो TPA है it is not retrospective, मतलब कि जब ये लॉ आया था इससे पहले अगर कोई भी सब्सटैंटिव राइट्स या लायबिलिटीज या रेमेडीज क्रिएट हुई होंगी तो उसको TPA अफेक्ट नहीं करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि TPA के आने से पहले किसी ने मॉर्गेज किया जिसके अंदर अटेस्टेशन उसने नहीं किया, मॉर्गेज को अटेस्ट नहीं करा। अब मान लीजिए कि TPA आने के बाद अब मॉर्गेज के अंदर अटेस्टेशन जरूरी है, तो जो उसने पहले मॉर्गेज किया था वो क्या होगा, वो अभी भी वैलिड रहेगा, उसको TPA अफेक्ट नहीं करेगा। ये कहां पे बताया गया है? ये बताया गया है इसके सेक्शन टू सी के अंदर कि जो पहले की राइट्स और लायबिलिटीज होंगी उनको TPA अफेक्ट नहीं करेगा। लेकिन ये सब्सटैंटिव राइट्स एंड लायबिलिटीज की बात कर रहा है, जो प्रोसीजर वाला पार्ट है वो रिट्रोस्पेक्टिव है, ठीक है, तो उसके अंदर चेंजेस ये कर सकता है, भले ही वो पहले की राइट्स और लायबिलिटीज को लेके हो। होप के आज के लेक्चर में आप लोगों के काफी डाउट्स क्लियर हुए होंगे। आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you everyone for joining and watching. Have a good night.